नमस्कार नई दिल्ली के अईतिहासिक विजय चौक से आप सभी का हार्दिक स्वागत है धलती हुई 29 जनवरी की शाम हर वर्ष की तरह ये पूरा इलाका सज धज के साथ तैयार है बीटिंग रिट्रीट के लिए हमारे गनतंत्र दिवस समारों का विदिवत समापन इसी समारों के साथ होता है बीटिंग रिट्रीट जिसमें है हमारी सेनाओं का जोशिला संगीत उसके बाद प्रकाश की आकाश गंगा ये सभी बीटिंग रिट्रीट को एक कभी न भूलने वाला अनुभव बना देते हैं मकर संक्रांति के बाद सूरे के उत्तरायन हो जाने से दिन बड़े होने लगते हैं लेकिन दिल्ली में यही महीना सबसे अधिक सर्दी का होता है इधर बसंत पंचमी भी बहुत दूर न समारोह बीटिंग रिट्रीट का एतिहासिक इमारतों की प्रिष्ठ भूमी है धलता सूरज कोहरे और धुंद के कारण रौश्नी और कम होती हुई ऐसे में एक जादू सा पूरे इलाखे पर छा जाता है हर रंग एक नए रंग में धल जाता है थव्यता और परमपरा का अन ज्याच कुझ नुड़ि यंटेली इस पर दिए पर्फेट ले बेश्ट एकुझे पर लुड़ू के घस्पोटा बक्र फ्याविट एक टर अधी डेजी पूनि रिच्टा यूट ऑ्ट व्यत बाग एन वीप्रीट कैंट यच्ट लैप्टिंग ड्यत्स बेट एक्या बीट and of course, visual awe will resonate with patriotic pride. In a short while from now, nearly 1,000 musicians from the armed forces will enthrall us with compositions and formations, amazingly creative renderings practiced to perfection. As January draws to a close, the weather opening up today very blissfully and a benign sun warming the entire vista. A perfect evening inviting us all to embrace the moment and time in the past always seems to have flown by. Time in the future tends to approach slowly. It is only in the present that it is alive, energized and happening. So just settle down, put all thought to rest and let the senses rule as you experience sight and sound give meaning to beauty today. ये सबी द्रिश्य लोटते हैं साल में एक बार और ये भव्य और एतिहासिक राश्ट्रपती भवन का प्रांगन जहां से कुछ देर बाद माननिय राश्ट्रपती जी प्रस्थान करेंगी आज के समारों की मुख्य अतिथी शमती द्रौपती मुर्मू भारत की राश्ट्रपती उनके अंगर अक्षक 46 घुरसवार अंगर अक्षक तयार और इधर विजय चौक मंच है कतिविधियों का ये पूरा इलाखा बहुत ही महत्वपूर्ण भारत सरकार के प्रमुख कार्याले हमारा संसद्भवन हमारे लोकतंत्र का मंदिर ये हमारा नया बरतमान संसद्भवन और ये पूरा इलाखा अमारे शांदार गनतंत्र की तस्वीर यहां पर पेश करता हुआ So in the warm embrace of democracy and under the watchful gaze of our national emblem Today patriotic sentiment will meet martial melody and military tradition will walk with modern day celebration The evening today dedicated to the seamless interplay, the blending of military discipline and the free spirit of sound, a gentle breeze, lifted flutters and solid outlines of sandstone and of course the chill in the air and the warmth in our hearts Beating Retreat समारो को समझने के लिए थोड़ा सा इतिहास में जाना जरूरी है 17-20 सदी में एक नई सेन्य परमपरा का जन्म हुआ जिसमें दिन समाप्त होने पर बिगुल भजने के बाद सेना युद्ध बंद कर देती थी ये परमपरा आज भी कई देशों में काइम है अलबता वक्त के साथ इसमें जरा बदलाव भी हुआ है Beating Retreat समारो का आयो जन्म रक्षा मंत्राले द्वारा हर साल 29 जन्मरी को विजय चौक पर किया जाता है ये गणतंत्र दिवस समारों का आपचारिक समापन होता है समारों के बाद सिनाओं के लोटने की इस परमपरा का जन्म युद्ध के मैदान में हुआ था शाम ढलते ही बिगुल बजने पर सेनाएं अपने धोज उतार कर और अस्त्र शस्त्र समेट कर अपने अपने शिविरों को लोट जाये करती थी और ये वर्तमान ग्रूप जहां पर सेने संगीत और प्रकाश दोनों मिलकर इस समारों को नई भवेता प्रदान करते हैं कुका Expectations कुण्यप थेलग टोलग ए्लित अजग, इश Сब आ, इस समारानी थी आग पर यावेधारा को एट उर्ग्र sihंट अफ तो समी कि अच्ट भी। श्री गिर्धर अर्मने का आगमन बीटिंग डिट्वीट समारो के मुख्य अतिथी सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच कमांडर भारत के राष्ट्रपती होते हैं 46 घुरसवार अंगरक्षकों के साथ जैसे ही राष्ट्रपती का काफिला विजय चौक पहुँचता है बिगुल के उद्गोश के साथ ये सूचना दी जाती है बिगुल और तुरही की गूँच इस बात का संकेत भी होती है कि समारो बस अब शुरू होने वाला है क्यूंकि राष्ट्रपती पधार रहे हैं आगमन के पशात राष्ट्रे से लुट दिया जाता है और राष्ट्रे गान की थुन भजाई आती है In fact, this absolutely unique ceremony is a display of history harmonizing with the here and now and it is only natural that posterity's desire to capture all of today's exhilarating moments for itself will ensure that we enjoy every fleeting minute of this spectacle कुषिर। प्रफेकल, कुषिर्जाए प्रफेकल, मुषिक अमूपमाटowej, मुषिक पेज़ से पेन्ट जाएवगा है, प्रफेकल, मुषिक प।थिर्ण फ्रफेकल, कुषियान। पही हुश्छियोज साफ जाए लाए कि लिखूशन के लाएक प्टीरिषी कि अंधे लिखंव नाच यज्यून पीनीटिरी से प्राइच दिखे लिखाफ प्रिंटर्फ कि लिख यह जए लाएकर फ्रा लाएकर ट्वाफ्ट जी किल्तिल्टेब कारता थे लिखं अन्यून उ कि कि अजग करके अगमन हो रहा है। है विजय चौकपर वायुसिन अध्यक्ष के बाद अब नौसिन अध्यक्ष का आगमन नौसिन अध्यक्ष एड्मिरल आर हरिकुमार कुछ साल पहले तक इस अमारों में सिर्फ सेनाओं के बैंड ही शामिल होते थे लेकिन बात में थल सेना नौसिना और वायुसिना के साथ केंद्रिय सशस्त्र पोलिस बल सी एपी एफ के बैंड को भी शामिल किया गया इस बल की महतुपून भूमिका की यह एक और पहचान और की हाँ विजय चौक पर अगमन भारत के थल सेना अठ्यक्षका Chief of Army Staff General Manoj Pandey arriving here so while we get ready to witness and relish the foot tapping drum beats and sing-along tunes and the beautiful calming notes of flutes and chimes let's share a little bit about the background of the ceremony beating retreat is a centuries-old military tradition dating from the days when troops disengage from battle at sunset and as soon as the buglers sounded the retreat the troops ceased fighting withdrew from the battlefield and it is for this reason that the custom of standing still during the sounding of the retreat has been retained to this day colors and standards are cased and flags lowered at the retreat part of the cds chief of defense staff general anil chohanka argument we will hear a lot of percussion instruments and drum beats recall the days when troops were camped in towns and cities and were recalled to their quarters at an appointed time in the evening and based on these military traditions the ceremony of beating retreat creates a mood of nostalgia for the times gone by every year as we shared new elements are included in this performance and all are desirous of bringing a more indian flavor to the ceremony the tunes performances and have been infused with more variety and lyricism raksha raja mantri shri ajay bhat ka aagamun vijay chaukpar or beating retreat may sabhi band dhune bhajate huye march bhi karte rehte hain or saath-saath akritia bhi bhanate hain in fact in fact many of us who are familiar with these ceremonies will actually be able to hum along with the tunes like Sound Barrier, Tiger Hill, एक्ला चलो रे, कदम कदम बढ़ाई जा, ए मेरे वतन के लोगू and there is the Drummer's Call which actually receives the maximum applause here for the sheer discipline, rhythm and perfection of formations that they bring along with snapping of fingers and tapping of toes. Vijay Chauk, गति विदियों का मंच और एके करके गन्नेमान व्यक्तियों का आगमन, प्रोटकॉल के अनुसार, रक्षा मंत्री, श्री राजनाथ सिंह का आगमन, रक्षा मंत्री, श्री राजनाच सिंह, वेलकॉल तो वेन्यों, वे अभूच प्रीटे लांपमन, ब्रीटे você." In fact, winter has this powerful way of foregrounding the importance of warmth in our lives and here in 19 таким सिंह, just as the mellowing rays of our benevolent sun nourish our presence, it is the warmth of national pride that warms our spirits, uniting us as a people as a nation. प्राइसीना पहाडी पर आज जब सूरज ठलेगा तब रिट्रीट की धुन बजाई जाएगी राश्ट्रिय ध्वज को अतार कर सम्मान के साथ ले जाए जाएगा उसके बाद आज के समारो के प्रिंसिपल कंड़क्टर लेफटिनेंट करनल विमल जोशी राश्ट्रपती जी से अनुमती लेकर बैंड वादकों के साथ प्रस्थान करेंगे और उस समें सारे जहां से अच्छा की थुन और यहां से सभी बैंड दस्ते राइसीना पहाडी की ओर उचल हो जाएंगे विशाल जनसमु आज के इस भब्य समारो का साक्षी बनने के लिए मौझूद विजय चौकपर The warp and weft of this beautiful country we call home is nothing but its people The different colors of our diversity designing its fabric And this fabric reflected in the audience here today Seating enclosures packed Great, great anticipation in the crowd As this is one of the most talked about military ceremonies in the country आज हम जिस भारती military band से परिचित हैं उसकी कहानी 300 साल के British military band के इतियास से जुड़ी है British राज खत्म हुआ तो military band का भारते करण शुरू हुआ Commander in chief, Phil Marshall, केम करेपा ने इस जुनोती को स्विकार किया और 1950 में मद्यप्रदेश के पच्मणी में military school of music की नीव रखी यह वही समय था जब भारते दुनों पर आधारित, इंदोस्तानी military band को आकार दिया गया और जैसा कि हम सब जानते हैं अब beating retreat समारों की सभी धुने भारती धुने हैं और विजय चौक पर आगमन हो रहा है दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र के प्रधान मंत्री श्री नेरेंद्र मोधी का कि प्रध करेंद्र मोधी इस काकेड अर्यविजय चौक it the beating retreat ceremony set against the backdrop of the splendid rush to the boron as we saw the car kid coming down was flanked on either side by the north and south blocks and here slowly coming to a halt anticipation now increasing the ceremony is about to begin in a short while from now after the arrival of the president of India गृण तंत्र का उत्सव है लोग तंत्र की धूम है हमारे राश्ट्रे पर्व गन्यमाने व्यक्तियों की उपस्तिती इसकी गरिमा में वृध्धी करते हुए और अगमन देश के पृद्धन मुंत्री श्री नरेंडर मोधी का उनकी अग्वानी की गई रक्षा मंत्री रक्षा राज्यमंत्री रक्षा सच्छिव CDS or Tino Sina Dhyakshitaura टोडे, magnificent heritage steeped in history and perfect protocol as the dignitaries here now await the arrival of the vice president of India today we shall see the euphoric elixir of martial music will make hands heads and hearts move in rhythmic synergy and present here at the venue so many pairs of hands and so many anticipation filled heads and of course so many hearts filled with love for the country the surroundings will resonate with the coming together of nearly 1000 bandsmen and here we can see the president of India श्रीमदी द्रापदी मुर्मू now departing from रश्रपती भवन for Vijay Chauk as the chief guest of today's ceremony दर्बार हॉल से राश्रपती जी प्रस्थान कर रही हैं राश्रपती भवन के प्रांगन की और अग्रिसर इनके साथ हैं राश्रपती के शने सच्चेव मेजर जनरी रंजीट सिंह मंधराल उपसे शचेव गृपतीन अबहारृ अरुन फंट सालकर ADC लिव्टन इन अमांडर सनिल परुलेकर और मेजर अविनाश्च चेत्री the president of India the supreme commander of the Indian Armed Forces and the first citizen of the nation the stately forecourt of rush for the bhavan lined with trees and water channels and this T-shaped forecourt is used for ceremonial occasions the 31 not steps going down to the forecourt the president's bodyguard we'll give the salute we'll give the salute we'll give the salute कि विजय चौक जहां पर आगमन हो रहा है देश के माननिय उप्राश्ट पती श्री जगदीप धनकर्खा देश के माननिय उप्राश्ट पती सुझे तीप थंकर्ष और उनकी पतनी डॉक्तर सुधेश थंकर्ष थंकर्ष का तो कि बायकर्ग अड़ाबना. हाँ एक इक जैनन डौट सिलेखी जहात अप्रेस भावना, भो बायकर्ट जए राजा कि इ precisamente हिएोस से अनर जाज़ी में भूल्श और जहात सिएकर्वादा. and the president's bodyguard, the PBG Commandant, Colonel Amit Behrwal, astride his Mount Glorious, and the second in command, Lieutenant Colonel Ramakand Yadav, astride his Mount Sultan, the senior most regiment of the Indian Army. In fact, this year's Republic Day celebrations is very special for this elite regiment, as the Angharagshak have completed 250 years of service since their raising in 1773. Excellent military traditions and professionalism, and in the words of the president herself, the supreme commander of the PBG, they are the flag bearers of the rich heritage and military culture of our land with discipline. अगर्णने राश्च्वपती काफिला, राश्च्वपती भवन की ओर से, प्राइजीना पहाडी से होता हुआ विजा चौक की ओर अग्रिसर, उन्थे गुड़सवार अंगरक्षक, Commandant Colonel Amit Behrwal की कमान में, और आज के समारों में, अगर हम बात करें संगीत की तो इसके प्रिंसिपल कंड़क्टर हैं, Lieutenant Colonel Vimal Joshi, Special Conductor Major S.R. भुसाल, Special Conductor Air Force, Flight Lieutenant Lai Ma Pokapam, Rupa Chandra Sink, Buglers, Naip Suvidar Umesh Kumar, C.A.P.F. Band, Constable G.D. Rani Devi, Pibes and Drums Band, Suvidar Major Rajendra Singh, Air Force Band, Warrant Officer Ashok Kumar, V.S.M., Naval Band, M.Anthony, MCBO, Musician, Guntu, Army Band, Suvidar Major, Moti Lahl. Also to share with your viewers, Tradition of the past finding new life this year, President Draupadi Murmo is reviving a tradition after more than four decades, opting to arrive in this majestic, horse pulled bucky, adding a touch of historical grandeur to the celebration. And for drawing the bucky, the selection of the troopers was to wear the scarlet winter ceremonials and ride to bee-colored mounds. And these horses, which are bred at the Army's rebound and veterinary corps depots, undergo vigorous and vigorous training to also acclimatize themselves to various sounds of armor and hortense sounds. Buglers heralding the arrival of the President of India. and holy co-op. Moodoo! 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 अजय को चाहाँ गाहाँ एक लागाँ जागा लागाँ कि भ्राज जूसा को सिर्व ए जढ चको धराओ रूछ जड़ों concise वार्ट से वार्ट सकता है कर दो को. कर दो कर दो को. कर दो कर दो neighborhood! विजय चौक पर आगमन हो रहा है तीनों सेनों की सर्वोच कमांडर देश की प्रथम नागरिक भारत की माननी राष्ट्रपती श्रिमती द्रॉपदी मुर्मू का अग्वानी की गई और अब राश्य से लूट और राष्ट गान जेश की महमद मैंनी राष्पती जी का अगमन और यहां पस्ति अनिकर्माने लोगों का अग्दावन स्विदात्य गुष् अग कर्या करणी नागर्न ऊटना इसमें लुग। गौरारा राष्टी से लीूट होगा, राष्ट गाल बजाया जाएगा तथा राष्ट भज पहराया जाएगा आप सबसे आगरम अपने अपने इस्थान पर धड़े हो जाएगा, वर्वी धारी से लीूट करें जाएगा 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 जाएग कर दो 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 कर बात्र इंस आपारी झाल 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 तूम्हीं दो स्मरो, तूम्हीं दो, आपन सुखा, बैट को लिजाने कानुब। दी करता हूं! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो, कर दोकाश भूब ठोड़र दो दो करो कर दो झाल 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 रोश्णी से तस्वीरें बदल जाती है रोश्णी से तक्दीरें बदल जाती है अंधेरा तभी तक है जब तक रोश्णी नहीं है जन जन के कल्यान के संकल्प इसी विचार पर ठिके हैं कि सभी के जीवन से अंधकार को मिठाये जाए जैसे जैसे रोश्णी पढ़ती जाएगी तस्वीर और तक्दीर बदलती जाएगी अश्छ गूटेख विचम पिचार पταरण के साली जाता है ठीद्यों विच्छ जोटेख मेंकिन घॉड़तीश और झाया तक्क्रण्य जैसा जाएगी आसा और shouttey out eight guys य Kore झार विंदधे विच्टीन clock त === के संहिं है ओ्लिव कार ट्में है पर दुछेंग हैं प्रिपनी मेरी कि अन्क रेज़ जरूड कि अन्सक्राइश कि अन्सक्राइश भोड़ा कि आप ऋौकाश्ट्ट इपन जया मेरी कोर्प टार्याू एंस इंटेर्सित विप्वेश्टिः एंटी पूड़कर इंटी और जेसे इंटी तकान्व टेज़ आपिवेकान चुकान नाफ़ा गार्व कर नाफड आपड लुग कर दिसके एक क्या अब्सक्वार इनावा घंचातिन उन्जक कि अपे लुग विडर िखाड अरत अप्रेसित अप्रडेश्क चाहिए लुग अब्सकखूं कि रेखू लुग जाते है कर दो एफ आज़ोंगे! कर दोग कर दोग कर दोग!! मजज़ोंगे!!! कर दो कर दो कर दो दो कर दो दो and as the president of India shreemati draupati murmoo the country's first citizen in the supreme commander of the Indian Armed Forces is escorted back to rashtapati bhavan her official residence she carries with her the pride and satisfaction of having witnessed yet another wondrous display देश की माननिय राष्ट्रपती श्रिमती द्रापदी मुर्मू विजय चौक से अब प्रस्थान कर रही है अपने आधिकारिक निवास राष्ट्रपती भवन की ओर अयतिहासिक पग्गी जिसे इस बार हमने करतव पत पर लगवक 40 बरस बाद देखा आननी राष्ट्रपती विदा लेती हुई अपनी असद्री बनाता है अए भारत्मा के लिए अब राष्ट के वजया पेराता चले ही विजय के जाता चले हुई पर्व उत्सव मिलकर मनाई जाते हैं इसलिए वो यादगार बन जाते हैं हमारा पचतर्वां गनतंत्र दिवा समारहूं का अवसर और ये आज विदिवत समापन बीटिग रत्वेट से अब राष्ट्रपती जी को चान करते हैं As the President's bodyguard escort the President, the evening breeze having picked up a little and carrying with it The powerful strains of the martial medallies and melodies we heard here today Earlier the retreat was sounded, the national flag was lowered and folded with protocol and respect and put away for safe keeping And just as the darkness is giving meaning to light here and light is highlighting the darkness In our nation, our unity, our coming together as one is a marvel only because we are so different And as the myriad shades of color interplay to create these resplendent visuals Brought to you live from Vijay Chow by Dhu Darshan And light bathes the seat of power and governance The nation once again pledges to provide, protect and empower its people Helping create an equity-based future for all its cities Yeah, I love Mr. Pudhar. समारो पूर्वक उनका प्रस्थान और रॉष्णी में नहाया हुआ पूरा मन्जर और विजय चौक से देश के माननी उपराश्ट्रपती श्री जगदीप थंखड प्रस्थान कर रहे हैं। साथ में उनकी पत्नी डॉक्टर सुदेश थंखड we were very lucky and blessed to have a sunny evening when the ceremony started because dusk has brought with it a thin wail of the fog but lights celebrating and as the evening settled in and temperatures dip in the capital और आफिर्टरोश्टिम और शजनल शजनल रिसे ज़िए कि अजिए जभी आफ जविए आफिंज आफिए टोगद ग्याओंग टोगगा एफ टी नेशे लाफ्य के अविए अज़ा कि अेश्टन है अर्डियन स्टिक्रीनिटरमोदी अ शीक्रेण हो और चौकरी के सकते हैं वाकिंट रहून हैं अप्टक्नेट के समय नेटाई पैंडरेशी खीजा हैं पानवने प्रुधान मंत्री यहां आए हुए सबी दर्शकों का यह समारो यादगार होता है उसे और यादगार बना देते हैं दर्शक दीरखाओं के निकट पहुँचकर उनका अभिवादन स्विकार करते हैं बदलते भारत में समृद्ध और सशक्त भारत की तस्वीर और विजय चौक से अब मानवने प्रधान मंत्री प्रस्थान कर रहे हैं आओ रोशनी से वादा कर लें कोई अंधकार का कोना न छूटेगा बदल देंगे हर उस मंजर को जिसमें जरा भी रोशनी कम होगी हमने प्रणखिये, शपत ली, हमने संकल्प धारे, उन्हें सिद्ध करके भी दिखा रहे हैं हम एक नए भारत को बनता हुआ देख रहे हैं गणतंत्र उत्सव की अनेक शुपकाम नाएं नमस्कार, जय हिंद हम एक प्रणखिये, प्रणखिये, जय हैं हम एक प्रणखिये, जय हमने प्रणखिये वी दो रहे हैं का प्रणखिये, जय हैं झाल झाल झाल